तो दोस्तों तो आपका अपने channel cmcq में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम addition, subtraction, division, multiplication and modulus और जो है यहाँ पे आपका power, तो इन सब की Codding कैसे की जाती है JavaScript में, तो वो आज हम आपको करके दिखाने वाले हैं। तो नए व्यूवर्स जल्दी से इस वीडियो को subscribe कर ले ताकि मेरी नई वीडियोस आप तक पहुँचती रहे। तो चलते हैं दोस्तों, शुरू करते हैं Codding. तो यहाँ पे मेरे पास है नोटपैड प्लस प्लस और इस पे करने वाले हैं आज हम Codding. तो सबसे पहले यहाँ पे लिखना होता है एच टी एम एल और उसके बाद इसको करने, कर लेते हैं सेव। तो सेव के लिए शॉर्टकट की होता है आपके पास कंट्रोल एस। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं इसको सेव और इसको करते हैं दोस्तों डेस्कटॉप पे सेव। तो यहाँ पे डेस्कटॉप सेलेक्ट, सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें सेव करना है, इसको नाम देते हैं मैथ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैथ से रिलेटेड काम होने वाला है, तो इसको हम मैथ नाम दे लेते हैं। और इसको dot H T M L extension के साथ जो है आपको इसको सेव करना है। तो कर लेते हैं इसको सेव, उसके बाद करते हैं Codding. तो यहाँ पे दोस्तों सेव हो चुका है ये। नेक्स्ट जो हमें लिखना है एच टी एम एल के बाद हेड लिखना है, H E, H E A D head. उसके बाद टाइटल, तो टाइटल लिख लेते हैं। उसके बाद लिखना है टाइटल के अंदर लिखना है हमें मैथ। तो यहाँ पे आप Maths के जगह कुछ और भी लिख सकते हो, मैं यहाँ पे मैथ लिखता हूँ। और फिर जो है टाइटल को बंद कर लेना है, तो टाइटल को हमने कर लिया बंद। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको हेड को भी जो है वो बंद करना है। उसके बाद यहाँ से आपकी बॉडी शुरू हो जाती है, तो बॉडी लिख लेते हैं। और मेन जो है यहाँ से अब आपका जो है जो Codding शुरू होगी। तो सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा स्क्रिप्ट, क्योंकि यहाँ पे JavaScript की Codding हो रही है, तो सबसे पहले स्क्रिप्ट लिख लेते हैं। उसके बाद हम लिख लेते हैं यहाँ पे एंडिंग टैग, यानी कि जो लास्ट में लिखा जाता है वो टैग लिख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें स्क्रिप्ट को बंद करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे पहले स्क्रिप्ट बंद कर लेते हैं। उसके बाद जो है हम बॉडी को बंद करना पड़ेगा, तो बॉडी को बंद कर लेते हैं। उसके बाद हम एच टी एम एल को बंद करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों ये एंडिंग टैग है, यानी कि एंड में जो लिखे जाते हैं ये, ये जो है ये Codding जो है यहाँ पे आप जितने भी टैग देख सकते हो लिखे हुए हैं, ये हर Codding में कॉमन रहेगा, यानी कि ये टैग जो है आपको हर Codding में लिखना पड़ेगा। तो आप कर लेते हैं यहाँ पे दोस्तों आप Codding शुरू। तो सबसे पहले हमें वेरिएबल लेना पड़ेगा, तो वेरिएबल के लिए हम वी ए आर लेते हैं वेरिएबल। तो ए और बी वेरिएबल लेते हैं यहाँ पे, और एक लेते हैं यहाँ पे सम के लिए। तो सबसे पहले हम सम करेंगे, उसके बाद जो है डिवाइड करेंगे, मल्टीप्ल-, multiplication करेंगे, division करेंगे, और जो यहाँ पे Modulus और power कैसे निकालते हैं तो वो सब भी करेंगे। तो सबसे पहले हम वेरिएबल ले लेते हैं। तो यहाँ पे सम हो चुका, उसके बाद सब यानी subtraction के लिए, multiply के लिए हम एम यू एल टी I ले लेते हैं multiply के लिए, डिवाइड के लिए हम ले लेते हैं डिव, और डिवाइड के लिए हम डिव ले लेते हैं और Modulus के लिए हम लेते हैं मोड और power के लिए लेते हैं हम power. तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो कि हमने ये जो वेरिएबल हमने ले लिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, वेरिएबल को डिक्लेयर करना है। तो वेरिएबल को कर लेते हैं डिक्लेयर। सबसे पहले ए को ए को डिक्लेयर करते हैं कि A equals to P A R S E parse I N T int, parse int. उसके बाद जो है यहाँ पे ओपन ब्रैकेट, फिर प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट, उसके बाद फिर ओपन ब्रैकेट और उसके कोटेशन के अंदर यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको इंटर द फर्स्ट वैल्यू. तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम फर्स्ट वैल्यू, या आप कुछ और भी लिखना चाहो तो वो भी यहाँ पे लिख सकते हो, बस जो है यहाँ पे कोटेशन के अंदर होना चाहिए। तो यहाँ पे दो बार हमने ओपन ब्रैकेट लगाया था तो दो बार क्लोज ब्रैकेट भी लगा लेते हैं। तो दोस्तों आप कह रहे हो कि ये पार्स इंट प्रॉम्प्ट क्या है, तो ये जो दोस्तों आपको जो है क्या है, वैल्यू को एंटर करने के लिए आपको एक प्रॉम्प्ट दे, देते हैं। यहाँ पे एक मैसेज बॉक्स बॉक्स देते हैं आपको, जिसमें क्या करते हो आप वैल्यू को एंटर करते हो। उस, उसके बाद जो है ये आप उसको सम करता है या फिर subtraction करता है या multiplication करता है या कुछ भी काम करता है, तो उसके बाद ही आपका जो है उस वैल्यू पे काम किया जाता है। तो वैल्यू लेने के लिए जो है ये हम पार्स इंट प्रॉम्प्ट लिखते हैं। यहाँ पे बी इक्वल्स टू भी आपको सेम लिखना पड़ेगा पार्स इंट प्रॉम्प्ट। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं parse int prompt P R O M. तो यहाँ पे हम प्रॉम्प्ट लिख लेते हैं। उसके बाद फिर से यहाँ पे आपको क्या लिखना पड़ेगा कि इंटर द सेकंड वैल्यू. तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं enter the sorry enter the second value, enter the second enter the second value. तो यहाँ पे हमें ये हमने इंटर द सेकंड वैल्यू भी लिख लिया, इसको बंद कर लेते हैं। दो बार ब्रैकेट हमने ओपन किया था तो दो बार बंद। अब यहाँ से दोस्तों आपका जो है वेरिएबल ए बी जो है डिक्लेयर हो चुका है। उसके बाद जो है हमें सम लिखना है। अब अब यहाँ पे हम सम लिखेंगे, sum equals to A plus जो बी होना चाहिए, तो ए प्लस बी। उसके बाद ये जो अब यहाँ पे हम लिखेंगे कर्ली ब्रेसेस के अंदर document document dot write, document dot write open bracket और यहाँ पे एक कोटेशन। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या लिखना है कि sum S U M sum of two number, या फिर आप कुछ और लिखना चाहो या सिर्फ सम लिखना चाहो तो वो भी आप लिख सकते हो, इक्वल्स टू और यहाँ पे कोटेशन बंद। उसके बाद यहाँ पे एक प्लस का साइन लगा के जो भी आपका वेरिएबल हो फॉर्मूला में, यानी यहाँ पे हमारा सम है तो वही आपका यहाँ पे भी आ जाएगा। तो एस यू एम लिख लेते हैं सम। उसके बाद इसको बंद करना है, उसके बाद कर्ली ब्रेसेस को बंद कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे एक कोडिंग जो है सम की वो कंप्लीट हो चुकी है। तो चलते हैं इसको एक बार सेव करके देख लेते हैं। यहाँ पे आपको देख सकते हो यहाँ पे सेव का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो सेव कर लेते हैं या फिर आप कंट्रोल एस से भी सेव कर सकते हो। तो एक बार सेव करके इसको चेक करते हैं कि ये जो हमारा कोडिंग है वो रन होता है कि नहीं। तो यहाँ पे आ चुके हैं हम कंप्यूटर स्क्रीन पर, तो ये रहा हमारा Maths, तो इसको करते हैं ओपन। तो देखते, देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे जो है ये कोडिंग रन हो रहा है और आपसे जो है फर्स्ट वैल्यू पूछ रहा है, तो फर्स्ट वैल्यू कुछ भी डाल लेते हैं हम, जैसे हमें टू डालते हैं और सेकंड वैल्यू हम डालते हैं सिक्स। तो यहाँ पे सम जो है उसका एट आ चुका है। देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे इसका जो सम है वो एट आ गया है। तो ये इसका मतलब क्या है कि रन हो रहा है आपका कोडिंग। अब चलते हैं यहाँ पे सेकंड करते हैं subtraction, यानी कि माइनस के लिए करते हैं। तो S U B sub equals to A minus B, तो यहाँ पे ए माइनस बी, और ये जो document dot write sum of two number, तो ये आपका जो है सबके नीचे आना है। तो इसको हम कर लेते हैं कॉपी पेस्ट, ताकि जो हमें बार बार लिखना ना पड़े। तो इसको कॉपी कर लेते हैं और इसको करते हैं यहाँ पे हम पेस्ट। तो ये पेस्ट हो चुका है। बस यहाँ पे थोड़े से आपको चेंजेस क्या करने पड़ेंगे, ये सम की जगह आपको सब लिखना पड़ेगा और यहाँ पे जो है यहाँ पे भी आपको सभी लिखना पड़ेगा, या फिर subtraction लिख सकते हो आप। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सब। तो ये हो चुका है दूसरी कोडिंग भी कंप्लीट। तीसरा क्या है दोस्तों यहाँ पे multiply, तो एम यू एल, यहाँ पे हम, हमने लिखा था M U L T I multi, तो ये इक्वल्स टू क्या हो जाएगा ए multiply बी, और उसके नीचे फिर वही डॉक्यूमेंट डॉट राइट। तो यहाँ पे हमने लिख दिया डॉक्यूमेंट राइट, और यहाँ पे आपको थोड़े से चेंजेस क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पे आपको मल्टी लिखना पड़ेगा, multiply, multiply of two number, और यहाँ पे आपको सिर्फ मल्टी लिखना पड़ेगा। यहाँ पे सिर्फ मल्टी क्यों लिखना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि हमारा जो वेरिएबल है वो मल्टी ही है। जो हमारा वेरिएबल होगा फॉर्मूले के अंदर वही आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, नहीं तो आपका जो है प्रोग्राम वो गलत हो जाएगा। तो यहाँ हमारा multiply का भी हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे डिवाइड का है, तो D I V div equals to A divided by B, A divided by B. तो यहाँ पे हमने फॉर्मूला लिख दिया। उसके बाद फिर वही आपका जो है डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखना है, तो उसको थोड़ा सा हम ऊपर कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिख दिया है। उसके बाद जो है यहाँ पे सम की जगह आपको लिखना है डिव, या फिर आप डिवाइड लिख सकते हो, और यहाँ पे जो है सम की जगह आपको डिव लिखना है। तो ये बात दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, जो भी आपके जो फॉर्मूला है उसके अंदर जो आपका वेरिएबल है वही आपको प्लस करके लिखना है, नहीं तो आपका जो है प्रोग्राम जो है वो रन नहीं होगा। नेक्स्ट जो यहाँ पे डिवाइड का हो गया, आप यहाँ पे आपको लिखाना है Modulus. तो मोड के लिए, Modulus के लिए लिखा लिया था हमने mod, M O D mod. तो मोड इक्वल्स टू जो होगा आपका ए, Modulus का साइन जो होता है वो आपका परसेंटेज का साइन होता है, तो ए परसेंटेज का साइन और बी, तो ए Modulus बी, और उसके नीचे फिर आपको वही डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखना है, और यहाँ पे Modulus लिखना है आपको तो हम यहाँ पे मोड लिख लेते हैं, आप Modulus भी लिख सकते हो या कुछ और लिखना चाहो तो वो भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे Modulus के सम की जगह आपको मोड लिखना पड़ेगा, एम ओ डी मोड। तो यहाँ पे हमने मोड लिख दिया। तो दोस्तों ये Modulus का भी हो चुका है। अब हमें करना है power का। तो power के लिए पी ओ डब्ल्यू ई आर लिया था हमने variable, power equals to A और ए की power जो है बी दो बार, यानी कि ए के power जो भी हमारा बी वैल्यू हो वो क्या हो, इसकी power हो, तो ए की power हो जाएगी। तो यहाँ पे इसके लिए फिर से हमें डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखना पड़ेगा। इसको कर लेते हैं थोड़ा सा ऊपर। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पे जो आपको दोस्तों सम की जगह चेंजेस करना पड़ेगा, फिर से power लिखना पड़ेगा और यहाँ पे सम की जगह power. तो इन दोनों की जगह जो है आपको power लिखना पड़ेगा, P O W E R power. तो यहाँ पे दोस्तों जो कोडिंग जो है वो आपकी कंप्लीट हो चुकी है और देख सकते हो आप, चाहो तो मैं आपको आराम आराम से यहाँ पे दिखा सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों आप, ताकि आपको पता चल सके कि कैसे कोडिंग की जाती है और आप ध्यान से देख सको। दोस्तों एक बात कहना चाहूँगा कि वीडियो को रोटेट करके देखा करें ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। अगर फिर भी आपको क्लियर नहीं दिखाई देता तो आप यहाँ पे थ्री डॉट का जो ऑप्शन आता है वो उसको क्लिक करके हाई पिक्चर क्वालिटी आप जो है क्लिक कर सकते हो ताकि आपको वीडियो जो है क्लियर दिखाई दे। तो यहाँ पे तो दोस्तों यहाँ पे जो आपकी कोडिंग जो है कंप्लीट हो चुकी है। अब थोड़े से हम इसमें चेंजेस कर लेते हैं ताकि हमारा जो आंसर है वो सही ढंग से और बीच सेंटर में आ सके। तो दोस्तों यहाँ पे हम कर लेते हैं, थोड़े से ब्रेक लगा लेते हैं ताकि नेक्स्ट लाइन में जो हमारा आंसर आ सके। तो यहाँ पे हम बी आर का जो है यूज़ करते हैं ब्रेक के लिए। तो यहाँ पे हम लगा लेते हैं ब्रेक ताकि जो हर एक का आंसर जो है वो एक ही लाइन में आए, ना कि सभी जो है एक लाइन में आ, आ जाए। तो यहाँ पे हम लगा लेते हैं ब्रेक बी, और ब्रेक के लिए यूज़ करते हैं बी आर ब्रेक. तो यहाँ पे हम सब में लगा लेते हैं ब्रेक ताकि हमारा जो आंसर है वो नेक्स्ट लाइन में आए। तो यहाँ पे हम ब्रेक लगा लेते हैं। तो दोस्तों JavaSक्रिप्ट के अंदर देख सकते हो कि ब्रेक कहाँ लगता है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट के बाद ओपन ब्रैकेट के बाद जो आपका जो है यहाँ पे ब्रेक लगता है। तो यहाँ पे हमने ब्रेक लगा लिया है दोस्तों, बी आर का यूज़ किया है ब्रेक के लिए। उसके बाद हम यहाँ पे कर लेते हैं सेंटर। सेंटर में करेंगे ताकि दोस्तों हमारा जो आंसर है वो सेंटर में आ सके। तो यहाँ पे हम करते हैं सेंटर का यूज़। बॉडी के बाद हम ले लेते हैं C E N T E R centre. तो यहाँ पे जो है सेंटर ले लेते हैं और सेंटर को हमें बंद भी करना होता है, तो सेंटर बंद होगा आपका यहाँ पे बॉडी से पहले। तो यहाँ पे हम बॉडी से पहले जो है सेंटर को बंद कर लेते हैं, C E N T E R centre. तो यहाँ पे हमारा सेंटर बंद हो चुका है। अब दोस्तों इसे हम करना है सेव, तो सेव कर लेते हैं। और कोडिंग को आप देख सकते हो, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो इसका, ताकि जो है आप इसे अपने नोटबुक में या प्रैक्टिस करते रहो अगर भूल जाओ तो। तो चलते दोस्तों चेक करते हैं कि हमारा जो आंसर है वो आया है कि नहीं, या हमारा कोडिंग जो है वो रन हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे हमारा है Maths, इसको कर लेते हैं ओपन। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है कि वैल्यू, तो हम लेते हैं सबसे पहले छोटी वैल्यू ताकि आपको पता चल सके कि आंसर जो है वो सही दिखा रहा है कि नहीं। तो हम लेते हैं टू, टू ले लेते हैं, करते हैं ओके। सेकंड वैल्यू लेते हैं हम थ्री, तो यहाँ पे हम टू और थ्री ले चुके हैं। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे अगर हम टू और थ्री को ऐड करते हैं तो फाइव होता है, और टू में से थ्री अगर माइनस करते हैं तो माइनस वन, और multiply करते हैं तो सिक्स, डिवाइड करेंगे तो zero point six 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 six, और Modulus जो है टू आएगा। तो और जो power है उसका अगर टू की power थ्री करते हैं तो एट आता है। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे जो है सभी आंसर जो है आपके आ चुके हैं और सेंटर में आ चुके हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो आपका कोडिंग जो है वो रन हो रहा है। चलते दोस्तों एक और एग्जांपल करके देखते हैं। तो यहाँ पे हमें करना है रिफ्रेश, और यहाँ पे फिर से पूछ रहा है कि इंटर द फर्स्ट वैल्यू, तो हम डाल लेते हैं जैसे कि ट्वेल्व एंड सेकंड वैल्यू डाल लेते हैं यहाँ पे हम सिक्स। तो देख सकते हैं दोस्तों ये भी जो है यहाँ पे रन हो चुका है, sum of twelve and six eighteen, और माइनस करेंगे तो यहाँ पे सिक्स आता है। तो देख सकते हैं दोस्तों आपका कोडिंग जो है वो प्रॉपर तरीके से रन कर रहा है। चलते दोस्तों अब आपको हम फिर से एक बार कोडिंग दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों कितना सिंपल सा कोडिंग है इसका, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो उसका। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप सब जो है कोडिंग समझ गए होंगे। तो थैंक यू दोस्तों, thank you for watching and keep subscribe, ताकि मेरी नई वीडियोस आप तक पहुँचती रहे।